चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस लाल बटन को दबाए और नए डाले गए वीडियो की सबसे पहले जानकर ही प्राप्त करने के लिए इस बैल आइकन को फिलिए दूस्तों आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास है यह उन विरुजगार भाई बहनों के लिए खास हैं जो हमेशा गौवर्मेंट जॉब की तलास करते रहते हैं आज मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट बताने जा रहा हूं जिसके उपर आप लैटेस्ट कॉवर्मेंट जॉब की जानकरी कौन-कौन से फॉर्म निकले हैं कब निकले हैं और अंतिम डैट कब है इसकी सारी डिटेल सिर्फ एक वेबसाइट के माध्यम से आप जान सकते हैं तो दोस्तो उसके लिए सबसे पहले आपको एक SSO ID की जरुवत पड़ेगी आप गुगल पर लिखे SSO Login जैसे ही आप गुगल पर सर्च करेंगे SSO Login आपके सामने राजस्तान Single Sign On ये लिखा हु इसका एक वीडियो में डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं अगर आप SSO ID भूल गए हैं या अपना password भूल गए हैं या आप अपना SSO ID डिलिर करना चाहते हैं या SSO क्या है इनके सारे टॉपिक के बारे में मैंने वीडियो बना रखें और उसके सारे लिंक मैंने डिस्क्रि अब जोस्तों जैसे ही आप SSO ID में पहुंचोगे यहां पर दो तरह के एप आते हैं अगर आप गवर्मेंट एमप्लोई है तो आपके गवर्मेंट एप भी आएंगे और यहां पर citizen आप आएंगे तो अभी हम citizen एप के अंदर एक होता है recruitment portal तो आप यहां पर क्लिक करेंगे यहां पर यह हमें SSO ID और password वापस मांग रहा है तो एक बार वापस डाल देते हैं अब दिखिए यहां पर आपका online recruitment का पॉटर खुल गया है और यह साइड में आप देख सकते हैं कि कितने कितने अभी recruitment निकले हुए हैं अगर आप सारे recruitment देखना चाहते हैं तो यह view more के ओपर क्लिक करें और all recruitment इसके ओपर क्लिक करेंगे यहां पर दिखिए re-examination of level 2 पंजाबी सब्जेक direct recruitment 2012 स्टार्ट हुआ है 26 February 2018 इसको आपप्लाई कर सकते हैं डारेक रिकृट्मेंट पर कंप्प्यूटर रिकृट्मेंट फर क्लास फॉर्थ एम्प्लॉई डायसता रिकृट्मेंट लेवल फर्स्ट तो यह सारे रिकृट्मेंट की डिटेल यहां पर दिखाई दे रही हैं जो closed हो चुके उनके आगे लिखा है क्लोज्ड और जो अभी चालू है उनके आगे लिखा है एप्लाइट ऑनलाइन तो जो अनेंप्लोइड बाई और बहन है उनके लिए यह बहुत ही काम की वेबसाइट है तो दूस्तों आप अपना SSO ID बनाकर online recruitment में sign in कर लें और यहां से आप सारे form online apply कर सकते हैं अब यह जैसे ही आप apply करने पर पूछोगे तो यह कह रहा है कि क्या आप अपने profile से candidate क्या data लेना चाहते हैं तो आप yes कर सकते हैं वहाँ पर यह पूरा form आ गया है आप यहां से इसको बढ़ सकते हैं यह बढ़ने के बाद यह basic detail है उसके बाद personal detail उसके बास quality experience आई इंडिफिजर और इंक्लोजर तो इस तरह से आप direct यहां से भी कोई भी form apply कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो जबूर से एक like बटन दबा देना और अभी तक मेरे चैन कर दोस्तों अगर आप कर दोस्तों जबूर और इंक्लोजर तोस्तों आपको यह वीडियो आपको यह से प्यान दोस्तों ओड़ता है उसके बाद